कैसे आप लोग आई हो कि आप लोग काफी अच्छे और आपकी एक्जाम के प्रपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि आपको पता चल गया होगा स्क्रीन को देख करके अपने थंबनेल को देख करके कि आज हम बात करने वाले हैं गवर्मेंट्स मैजर जिसके जरीए वो इनहांस करते हैं अगरिकल्चर एक्सपोर्ट को उसके बारे में हमारा आज का टॉपिक होने वाला है इस वीडियो को पूरा लेखना था कि आपको पूरी जानकारी मिल पाए पर उसके पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँग अपने चैनल के बारे में और हमारे एक्स्लूसिफ मैंबरसिप प्लान के बारे में जो कि आप जोइन कर सकते हैं आपको यहां पर सिपल सा प्रॉसेस है आपको कामर्सी पार्चला यूट्यूप पर सेच करना हैatar हमारे channel पर आना है channel पर आने के बाद आपको हमारे channel को subscribe करना है पहला icon डबाना है और notification को on कर लेना है ताकि आपको notification मिलता रहा है जब मैं video बनाओ और साथि साथ आपको क्लिक कर ने है आप जैसे ही extra button को क्लिक करें आपको एगनोगर एमकॉम का आपको payment नहीं करना होगा assignments के लिए आपको notes बहुत ही सस्ते दामों पर मिल जाएंगे और आपको WhatsApp support मिलेगा 24-7 service आपको मिलेगी जहाँ पर आपको हर एक तरह का question कर आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा आपको admission, registration, you know assignments का status, assignment कैसे बनाना है, कैसे fill up करना है, आपका जो form fill up होगा, वो कब होगा, कैसे होगा और आपका result है, grade card कैसे check करना है, हर एक तरह की question जो भी आपके मन में आएगी, हर एक तरह की question को जो है, help हम अपने video के मार्दियम से आपको करेंगे, आप on-demand lectures हमसे बनवा सकते हो, अगर आप इस membership plan को join करते हो, तो, so these are the benefits you will get under this membership plan, जो कि हम लोगों ने तयार करा है, बहुत ही एक nominal सा fee आपको payment करना है, है न, यह simple सा process है, इसके लावा मैं कहना चाहूँगा, कि बहुत सारे students मुझे पूछते हैं, कि sir, videos जो है, वो order में नहीं है, हम देख नहीं पारें सारे videos को, तो बही मैं बोलना चा आपको यहां पर पूरा का पूरा playlist मिल जाएगा, IBO 1 से लेकर के IBO 6 और MCO 1 से लेकर के MCO 7 तक की सारी की सारी playlist मिल जाएगे, जहां पर धेर सारी videos है, जिनको देख करके आप examination में बहुत ही अच्छे marks लाप आएंगे, ठीक है न, तो यह तो भाई बात होगी playlist के बारे में, आप बात कर लेते हैं, हमारे topic के बारे में, जो कि होने वाला है, measures to enhance agriculture exports by government of India, तो चलिए फिर बात कर लेते हैं इसके बारे में, So, government of India is providing financial assistance to eligible exports for establishment of various facilities for export of agriculture products, these include, है न, तो government of India जो agriculture products होता है, उसको enhance करने के लिए, उसको export करवाने के लिए बहुत सारे measures लेती है, बहुत सारे काम करती है, जैसे कि मैं एक एक करके आपको बताऊंगा, लेकिन agriculture products के मतलब क्या होगा, agriculture में मतलब बहुत सारी चीज़े होगी, दान हो गया, यह न, आपको पता है कि हमारे इंडिया का जो चाय है, है तारजली का चाय वो भी बाहर जाता है, export होता है, हमारे इंडिया से मीट, इंडिया के बाहर बहुत ज़दा export होता है, तो बहुत सारे products हैं, जो कि इंडिया के बाहर, इंडिया के बाहर जो है, export होते ह है, different countries में वो जागर के बिखती है, है ना, तो agriculture products के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, तो उसको और बहतर बनाने के लिए, उसको और ज्यादा enhance करने के लिए government ने बहुत सारे measures लिये हैं, जिनको मैं एक एक करके आपको send करने के लिए, government ने specialized transport units खरीदे हैं, है ना, चहांपे वो लोगे, इन सारे कामों को बहुत ही easily कर सकते हैं, और बहुत ही smoothly जो है, government अपने target को पूरा कर सकता है, जो उनका target है enhance करने का agriculture exports को, तो सबसे पहला point कि है कि government में purchase करे हैं, खरीदे है special transport units for meat, horticulture and floriculture, दूसरा point है establishment of pre-cooling facilities, है ना, तो जो pre-cooling facility होती है उसको establish करने का काम भी है, जो है government ने करा है, आपको पता है कि अगर meat आपको इंडिया के बाहर भीजना है, तो आपको freezer में भीजना पड़ेगा ताकि वो खराब ना हो, तो उसके लिए जो pre-cooling facility होती है cooling करने के पहले की facilities होती है, वो government ने तयार करवाई है ताकि इन सब चीजों को बचाया जासा कि और export करने में असानी हो setting up of mechanized post-harvest handling facilities and shed for grading, sorting, quality control and packaging तो government ने एक तरीके से जो post-harvest handling facilities होती है उसको भी तयार करा हुआ है, shades बनाए है जहाँ पर बैठ करके आप इतमनान से grading, sorting कर सकते हो, short कर सकते हो जो quality control हो चेक कर सकते हो, packaging कर सकते हो अपने products का उसके लिए government ने different shades बनाए हुए है चौथा point है establishing vapor heat treatment for fumigation and screening machines for exports है ना तो यहाँ पर इन सारी चीजों को करने के लिए, heat treatment करने के लिए, fumigation करने के लिए, screening करने के लिए, machines के थुरू, यह जो है establish किया गया है इन सारी चीजों को पाच्वा point है establishing cold stores at airports, sea ports for export purpose तो export purpose में जब भी बात की जाती है तो वहाँ पे जो cold stores है, airport, sea ports में तयार किये जाते हैं, है ना तो यह सारे benefits जो है government यहाँ पे देती है financial assistance is also provided in respect of the following तो यह तो बात होगी facilities के बारे में, अब इसके अलावा जो है government financial assistance भी provide करती है कि अगर आपको पैसों की जुरत है, कुछ-कुछ activity को करने के लिए तो वहाँ पे government आपको पैसे भी provide करेगी सबसे पहला जो point है वो यह है कि supply of product samples for test marketing है ना, तो supply आपको करना है अपने product samples को ताकि उसकी marketing की जा सके, test marketing की जा सके कि वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है ठीक तरीकी से लोगों को पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो उस case में जो financial assistance की दरकार होती है जो उसकी जुरत पढ़ती है तो वो भी government आपको provide करती है दूसरा point of preparation of product literature, public materials firms अब देखो जब आप product बना ले रहे हो, बाहर भेज रहे हो तो जोरी नहीं है कि आपका product लोगों को पसंद आ जाए सबसे बड़ी बात तो यह है कि product के बारे में awareness लोगों के अंदर होनी चाहिए कि यह product है इसके यह सारे benefits हैं, अगर मैं इनको इस्तमाल करता हूँ, तो मुझे यह सारे benefits वहाँ पे मिलेंगे है ना, उसके लिए important है कि आप product literature तयार करो, publicity material तयार करो, films तयार करो ताकि लोगों को आप encourage कर पाओ, approach कर पाओ, कि आप हमारे product को खरीदें तो इन सब चीज़ों को तयार करने के लिए या एक तरीके से public material को ready करने के लिए आपको जो है financial assistance की दरकार होती है, जो की government आपको provide करती है, brand publicity through advertisement, अब आपको अपने product की brand publicity करवानी है, add करवाना अपने product का, ताकि लोगों तक यह बात तोच पाए, लोगों तक आपके product की जानकारी पहुँच पाए, तो उस case में जो भी financial assistance के आपको दरकार होगी, जो रत पड़ेगी, वो भी government आपको provide करेगी, ठीक ना? चौथा point है, participation in international fairs and exhibitions, अब यह बहुत ही एक important point है, अब दीको आपने product को तो बना दिया, लेगिन आपको पता ही कि आपको product जो है, वो बहुत ही अच्छा है, पूरे world में जितने भी सारी same category में जो product बनाते हैं, उन सबसे अच्छा product जो है आपका है, लेकिन लोगों को तक कि ये बात कैसे पहुचेगी, सिर्फ advertisement से तो करने से पता नहीं चलेगा, advertisement तो सारी companies कर रही है, किसका बहतर है, कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए government आपको अलाव करती है कि आप international fairs जो होते हैं, जो मेले होते हैं, जो exhibitions होते हैं, आप वहाँ पर जाकर करो, ताकि वहाँ प packaging के लिए देखो government scheme चलाती है, आप देखो बुला हुआ है, scheme for packaging development is for, है न, तो यहाँ पर development of packaging is standard and design, आपको packaging कैसे करना है, उसका design क्या होगा, देखो आपको पता है, कि अंदर से सामान कैसा भी रहे है, बाहर से अगर packaging अच्छी होगी, तो आप उस सामान को खरीद ही लोगी चैनि हो कि वो attracting होता है, है न, तो packaging को कैसे तयार करना है, उसके design क्या होगी, इसके लिए government जो है financial assistance provide करती है, utilizing packaging developed by AP, EDA, through IIP and other along with produce of India label, है न, यहाँ पर government एक तरीकी से produce of India, या फिर make in India का label भी लगाती है, produce of India तो पुराना हो गया, अभी तो make in India चल रहा है, तो यह सारी benefits ज को और भी scheme चला जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर quality and quality control के बारे में scheme चला जा रहा है, सबसे पहला है setting up strengthening of quality control activities and laboratories, तो इंडिया में एक तरीके से research के उपर बहुत कम खर्चा होता है, लेगिन export के मामले में government जो है, एक तरीके से जो organizations है, वो तयार करती है, ताकि वो quality control कर सके, setup कर करती है, उसको strengthen करती है, ताकि जो laboratory में काम ठीक तरीके से हो सके, activities जो quality control का है, वो ठीक तरीके से हो सके, तो इसके लिए भी scheme जो है government के द्वारा चला जाते हैं, और भी scheme चला जाते हैं, और भी scheme चला जाते हैं, for specialized consultancy services toward obtaining ISO 9000 और other recognized international quality control systems and developing country quality control manuals, हमां, तो government इस चीज में भी आपकी बहुत जिदा help करी ही, कि आपको जो है ISO 9000 का जो एक recognition मिलता है, है ना, quality control का जो एक छाप मिलता है, आपको एक, क्या बोलो, एक authority मिलता है, कि आपका product जो है अच्छा है, उस चीज के लिए जो भी आपको, इनो, चीज की जुरत होती है, जो भी specialized consultancy services की जुरत होती है वो भी government जो है आपको provide करती है, free of cost, है ना, या उसके लिए financial assistance provide करती है, scheme for upgradation of meat plants provides financial assistance to the public slaughterhouses, processing plants engaged in export production of meat and international standards, है ना, तो government यहाँ पे scheme भी चला रही है, जहाँ पे आपके अगर meat plant है, तो उसको आप किस तरीकी से बढ़ा कर सकते हो, तो किस तरीकी साब upgrade कर सकते हो, इसके लिए जो है, government financial assistance provide करती है, public slaughter houses को, processing plants को, जहाँ पे meats को एक तरीके से slaughter किया जाता है, और उसको तयार किया जाता है, उसको processing किया जाता है, उसके लिए government जो है, एक तरीके से आपको upgrade provide करती है, उसके लिए वो schemes चलाती है, हैना, scheme for organization building and human resource development and training, तो जब आपने business खाडा कर लिया, आप business को चलाना है, तो business को चलाने के लिए आपको लोग चाहिए, human resource चाहिए, तो उसको development करवाने के लिए, उसको train करवाने के लिए, government ने बहुत सारे schemes चला करके रख्या है, तो ये भी एक scheme है, ये भी एक benefit है, जो कि आपको मिलता है, जब भी आप बात करते है, government measures के बारे में, है न, इसके अलावा जो आखरी point है, वो ये है कि scheme for generating relevant research through research institutions for common benefit of trade and industry, तो किसी भी trade and industry के common benefit के लिए, government ने बहुत सारे research institutions भी बनाये हैं, जो कि research करते हैं, उनके products के ऊपर, या क्या marketing strategy होनी चाहिए, क्या आपकी policy होनी चाहिए regarding the export, ये सारी benefits जो है आपको provide की जाती है by the government, उस सारी benefits मैंने आपको बताई हैं, शुरू चले के आंते तक, I hope कि आपको ये video काफी पसंद आया होगा, जहाँ पर मैंने government के steps, government के measures, जो government लेती है, agriculture export को enhance करने के लिए, वो सारी चीज़े मैंने आपको बता दी है, अगर आपको ये video पसंद आया है, तो like कर दो यार, comment करो अगले video में, अपना ख्याल रखो, bye bye, thank you.